Welcome to Dominant Classes. Dear students, आज हम लोग class ten NCERT based poem को पढ़ेंगे। इस पोएम का नाम Fire & Ice है और इसके जो पोएट हैं वो robert frost हैं। देखिए बच्चों, इस पोएम में fire जो है वो डिज़ायर के समान माना गया है और जो ice है, ice को हेटर्ड के समान माना गया है। प्यारे बच्चों, इस पोएम को पढ़ने से पहले हम लोग इसके अबाउट द पोएम की जानकारी थोड़ी सी ले लेते हैं ताकि पोएम हमें अच्छी तरह से समझ में आ जाए। देखिए, इसमें कवि कहते हैं कि Fire & Ice robert frost की एक छोटी सी कविता है। इस कविता में कवि दो भविष्यवाणी करते हैं और बताते हैं कि दुनिया का अंत कैसे होगा, fire से या ice से। क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि fire से होगा और कुछ लोग कहते हैं कि दुनिया का अंत ice से होगा। तो चलिए इस पोएम को पढ़ करके हम लोग समझेंगे कि कैसे fire से इसका विनाश होगा और कैसे ice से इसका विनाश होगा। इस पोएम को लाइन वाइज समझने से पहले इसकी वर्ड मीनिंग को भी हम लोग समझ लेते हैं। देखिए, इंड, इंड का मतलब समाप्त होना, टेस्टेड का मतलब अनुभव किया, डिज़ायर का मतलब इच्छा, होल्ड विथ का मतलब सहमत होना, फेवर का मतलब पक्ष लेना, पेरिस का मतलब मरना, ट्वाइस का मतलब दोबारा, हेट का मतलब घृणा, डिस्ट्रक्शन का मतलब विनाश, सफिस का मतलब पर्याप्त होना। तो प्यारे बच्चों, ये इसकी कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड मीनिंग थी। अब चलिए लाइन टू लाइन हम इस पोएम को पढ़ते हैं और अच्छे से समझते हैं। डियर स्टूडेंट्स, फर्स्ट स्टैंजा में जो robert frost हैं वो बताते हैं कि some say the world will end in fire, यानी कुछ लोग कहते हैं कि संसार का अंत आग से होगा, सम से इन ice, और कुछ लोग कहते हैं कि संसार का अंत बर्फ से होगा। From what I have tasted of desire, और इच्छा का जो स्वाद मैंने चखा है उसके अनुसार, I hold with those who favour fire, मैं उन लोगों से सहमत हूँ जो कहते हैं कि संसार का अंत आग से होगा। तो प्यारे बच्चों, इसमें जो कवि हैं उन्होंने बताया है कि जो दुनिया का अंत होगा वो आग से होगा, यानी कि इच्छा से होगी। अब चलिए सेकंड स्टैंजा को देखते हैं और उसको भी अच्छे से समझते हैं। देखिए, इसमें robert frost बताते हैं कि but if it had to perish twice, लेकिन अगर दुनिया का अंत दोबारा हो तो I think I know enough of hate, मेरे विचार से मैं घृणा को भी काफ़ी जानता हूँ, यानी कि मेरे विचार से मैं घृणा को भी काफ़ी जानता हूँ। टू से दैट, मैं कह सकता हूँ कि for destruction ice is also great, कि दुनिया के विनाश के लिए बर्फ भी बहुत बड़ा कारण है, कि दुनिया के विनाश के लिए बर्फ भी बहुत बड़ा कारण है। एंड वुड सफिस, और यह भी संसार के अंत के लिए पर्याप्त होगा। तो प्यारे बच्चों, इसमें उन्होंने जो बताया है robert frost ने, वो ये बताया है कि अगर दोबारा दुनिया का विनाश होगा तो वो हेट से होगा, इट मीन्स कि ice से होगा।
डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आया हो, तो प्लीज़ हमारे वीडियोस को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि आप जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स इससे पढ़ करके और इसको समझ करके एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स गेन कर सकें, अच्छे अंक प्राप्त कर सकें। और मैं आपसे केवल इतना ही कहना चाहूँगा कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you for watching my video. जय हिंद।